UP में का बा फेम सिंगर नेहा सिंह राठौर को कानपुर पुलिस ने नोटिस भेजा है। अपराध था एक गीत लिखने और फिर उस गीत को गाने का, जिसमें गायिका ने उस घटना के लिए सरकार पर निशाना साधा था, जिसमें प्रशासन की कार्रवाई के दौरान मां बेटी की घर में जलकर मौत हो गई थी। आइए इस video में जानते हैं कौन है नेहा सिंह राठौर। UP में का बा गाना गाने वाली फोक सिंगर नेहा सिंह राठौर लगातार सुर्खियों में बनी हुई है। नेहा सिंह ने हाल ही में कानपुर देहात की घटना को लेकर UP में का बा सीजन टू गाया था, जिसको लेकर सिंगर पर कानपुर पुलिस ने कार्रवाई करते हुए नोटिस जारी किया है। आपको बता दें कि नेहा ने का बा गाने का दूसरा पार्ट 16 फरवरी को रिलीज किया था, जिसमें वो लाल साड़ी पहनकर UP सरकार पर तंज कस रही है। पुलिस का आरोप है कि नेहा सिंह का ये गाना सामाजिक तनाव और भ्रम फैलाने का काम कर रहा है। नेहा सिंह राठौर की शादी उत्तर प्रदेश में हुई है। नेहा सिंह राठौर की शादी 21 जून को उत्तर प्रदेश के अंबेडकर नगर के हिमांशु से हुई थी। नेहा अब UP की बहू बन गई है। बिहार की लोक गायिका नेहा सिंह राठौर बिहार के कैमूर जिले के रामगढ़ की रहने वाली है। साल 2016 से भोजपुरी लोकगीत गा रही है। उनके अधिकतर गाने समाज व राजनीति पर तंज कर, करते हैं। साल 2020 के बिहार विधानसभा चुनाव के समय नेहा अपने बिहार में का बा गाने को लेकर चर्चा में आई थी। नेहा सिंह अभी तक दर्जनों गाने गा चुकी है, लेकिन उन्हें देश भर में बिहार में का बा और UP में का बा के अलावे रोजगार देवा गानों से पहचाना जाता है। video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं किसी और नए खबरों के साथ। नमस्कार।
अगर आपने हमारा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। तो मिलते हैं फिर किसी और खबरों के साथ। नमस्कार।